हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज कुछ फैक्ट से रिलेटेड बातें करेंगे। ओके, एक चीज़ आपको दिखाऊंगा जो आपको शायद एग्जैक्टली आपको एक व्यू दे देगी मार्केट से रिलेटेड कि मार्केट किस ओर जा रहा है एग्जैक्टली। ओके, और बात की जाए बॉन्ड से रिलेटेड, तो बॉन्ड से रिलेटेड WARREN BUFFETT साहब ने कुछ बोला है तो उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, DOW JONES की बातें करेंगे और क्या हो सकता है मार्केट में उससे रिलेटेड बातें करेंगे और कौन से शेयर हमें खरीदना चाहिए उससे रिलेटेड बातें करेंगे। एक शॉर्ट में वीडियो बनाएंगे। ओके, वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, बट बिफोर that हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारे चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि इस लोगों तक इस तरीके की इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। और इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे रखे हैं, एक आपका फ्री में डीमैट अकाउंट शी, के लिए है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो Angel Broking के साथ आपका फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा और एक साल तक के लिए कम्प्लीटली फ्री है। अगर बात की जाए एक और लिंक है, यहाँ क्लिक करेंगे तो आपका अयोध्या में श्री राम जी का मंदिर बन रहा है, उसमें आप इम्पोर्टेंट भूमिका निभा सकते हैं, वहाँ पर डोनेट करके राम जी के मंदिर को बनाने में सहयोग कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ। सबसे पहले डेटा देखेंगे DOW JONES. अगर आपने देखा था, अगर DOW JONES, क्योंकि परसों के दिन भी गिरा था, परसों के दिन गिरा था तो, फ्राइडे का हमारा मार्केट भी गिर गया था, जैसे कि आपने देखा ही है तीन परसेंट, साढ़े तीन, चार परसेंट के लगभग मार्केट गिरा था। और यहाँ पर देखें तो टॉप पर जाके, एकदम टॉप पर जाके मार्केट गिरा था और लगभग कितना, अगर DOW JONES को भी हम देखते हैं तो स-, ये दो दिन में गिरा है और हमारा जो मार्केट है एक ही दिन में इतना गिर गया। जस्ट because क्या फियर था, तो फियर मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि BOND YIELD से रिलेटेड एज वेल एज कुछ छोटे मोटे चीज़ें और थी, जैसे कि कोरोना का बढ़ना हमारे देश में, अ, तो यह सब सारी बातें थी, तो वो सब मिला के, बट मेन थी जो कोरोना से रिलेटेड थी, सॉरी BOND YIELD से रिलेटेड थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ एक WARREN BUFFETT जी साल में एक बार एक लेटर निकालते हैं, तो उसमें वो बात करते हैं अपनी, उन्होंने पूरे साल में क्या गलतियाँ करी है, क्या अचीवमेंट करी है। So he talk about everything throughout the year जो भी उन्होंने किया है, तो उसी से रिलेटेड बातें उन्होंने करी है। बट हम उस उनकी त-, पूरी बातों पे नहीं जाएंगे, हम केवल एक पॉइंट की तरफ जाएंगे जो कि यहाँ पर मेन है। देखिए यहाँ पर WARREN BUFFETT's letter, uh, latest letter multi, multi billion dollar mistake, okay, bond investor bleak future, other key takeaways. तो मतलब उन्होंने बताया कि उन्होंने क्या गलती करी है। तो अगर गलती के बारे में आपको एक शॉर्ट वो दे दूं तो उन्होंने, अ, एक कंपनी में इन्वेस्ट किया था, तो उसमें उन्होंने, उन्हें लगभग 2016 में इन्होंने इन्वेस्ट किया था, टू थिंक कि, अ, वो एविएशन से रिलेटेड वो कंपनी थी, कुछ प्रोडक्ट्स, अ, मैन्युफैक्चरिंग करती थी। तो यहाँ पर उन्हें 11 बिलियन डॉलर का यहाँ पर लॉस हुआ है सिंपल। ओके, तो यही सब उन्होंने बताया था। और बट स्टिल उन्होंने कह दिया कि हमें, अ, अमेरिका के अगेंस्ट बैट नहीं करनी है, क्योंकि अमेरिका के, अ, अगेंस्ट बैट करेंगे तो हमें घाटा होगा, बट कोई इशू नहीं है, हमारा जो मेन पॉइंट है यहाँ पर है। <clears throat> तो अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो bond not to place to be, तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो BUFFETT in his annual letter also noted that the ultra low, uh, Interest rates globally have weakened the appeal of the bond market. Okay, तो इसका मतलब है कि जो लोएस्ट रेट हो गए, जो सब बहुत कम जो रेट बनाए हैं पूरे हर एक कंट्री ने अपने, बहुत कम रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम कर दिया है। इस वजह से क्या हो गया है कि जो बॉन्ड के रेट है ना, जो बॉन्ड मार्केट है उसको, उसे बहुत कमज़ोर कर दिया है पूरी दुनिया में। तो bond are not the place to be these days, तो उन्होंने सिंपल कह दिया है, एक ही लाइन यहाँ पर देखिए मेन है, तो उन्होंने कह दिया है bonds are not the place to be these days. तो मतलब आज जो अभी दिन चल रहे हैं ना उसके हिसाब से बॉन्ड में इन्वेस्ट करना कोई अच्छी बात नहीं है, उनका कहना सिंपल है, अगर if I am not wrong तो उनका मतलब यही है bonds are not the place, bonds वो प्लेस ही नहीं है, बॉन्ड का मार्केट का वो प्लेस ही नहीं है टू बी these days कि जहाँ पर आप इन्वेस्ट करो और सोचो कि अच्छा खासा आपको अर्निंग मिलेगी। ओके, बट लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं और वहाँ पर जा रहे हैं, जिस वजह से हमारा मार्केट भी क्रैश होता हुआ दिखाई दिया और दूसरे मार्केट भी क्रैश होते हुए दिखाई दिया। और बात कर रहे हैं DOW JONES की, तो यहाँ पर DOW JONES भी आपको कल की डेट में भी क्रैश होते दिखाई दिया। ओके, फ्राइडे को और थर्सडे को भी यहाँ पर क्रैश हुआ, जिस वजह से हमारी मार्केट भी क्रैश होता हुआ नजर आया। बट एक डेटा मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए ये PE RATIO का डेटा है। PE RATIO आपको पता है कि जब PE RATIO ज़्यादा होता जाता है तो इसका मतलब खतरे की घंटी शुरू हो जाती है। तो अगर यहाँ पर हम देखेंगे ना, एक बात तो आप नोट करना, यहाँ पर देखना फॉर द पीरियड ऑफ 20, मतलब ये दिसंबर 2020 से लेके आज तक का डेटा है। तो अगर यहाँ पर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखते जाइए, यहाँ पर कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ जा रहा है, 36, 37, 38, यहाँ पर देखोगे 39, ओके 40, मतलब पॉइंट्स में बढ़ रहा है। मैं आपको एक कंटिन्यू बढ़ा कि कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है, फिर 40 हुआ, फिर उसके बाद कम होता हुआ नजर आया, 36 तक आया। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पर से यहाँ पर देखिए 36 से 38, 39, 40, 41, 42, मतलब जब जब मार्केट गिरा है वो ऑब्वियसली बात है कम होना ही है। बट यहाँ पर आप देखेंगे फरवरी 8, तो फरवरी 8 को सबसे ज़्यादा PE RATIO था कितना, 42, ओके 42 पीई पे चल रहा था। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो कंटिन्यूसली यहाँ पर घटता हुआ नजर आ रहा है 41, ओके हर पॉइंट्स में घट कम होता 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 तो आज की डेट में लगभग उनतालीस पॉइंट सिक्स पे, मतलब पहले यहाँ पर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा था, बढ़ता हुआ नज़र आ रहा था, मार्केट भाग रही थी और PE RATIO भी बढ़ रहा था, और जिस तरीके से मार्केट गिरनी शुरू हुई है तो अब PE RATIO भी कम होता जा रहा है। तो ये एक संकेत देता है कि मार्केट किस डायरेक्शन में चल रही है एक्चुअली। तो अभी अगर हम कुछ दिन की 8 तारीख से बात करें तो मार्केट कंटिन्यूसली थोड़ा बहुत गिर रही है, ऊपर बढ़ रही है, गिर रही है, ऊपर बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर चिंता भी देनी चाहिए। अभी भी लगभग 40 के आसपास, उनतालीस, मतलब thirty nine point six five का PE RATIO चल रहा है, जो कि एक खतरे की घंटी है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिए, इसमें जो इन्वेस्टर्स है उनके लिए ही है। ट्रेडर्स तो देखिए डेली वो तो डेली कुआं खोदते हैं, अब घाटा हो या प्रॉफिट हो वो उनका है। बट इन्वेस्टर्स के लिए यहाँ पर ये है कि इस इस सिचुएशन में क्या करना है, इस सिचुएशन में बस सिंपल ये करना है। देखिए हमारी जो इकोनॉमी है काफ़ी ग्रोइंग मोड पे है और मुझे लगता है कि आने वाले दस सालों में ना हमारी इकोनॉमी बूम करने वाली है। ओके, और हम कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करेंगे वर्ल्ड में, जो कि अभी तक नहीं कर रहे थे just because of anything. But हाँ, अभी हमारा जो है हमें कॉशियस भी रहना है और हमें कैश भी रेज करना है, एज वेल एज हमें इन्वेस्ट भी करते रहना है। तो इन्वेस्ट किस शेयरों में करना है, तो देखिए यहाँ पर ये निफ्टी फिफ्टी है, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर सारे के सारे शेयर गिरे हुए हैं। तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में, अगर आपके पास दस क्वांटिटी के पैसे हैं तो एक क्वांटिटी दो क्वांटिटी उठाते रहिए अगर मार्केट गिरता रहता है तो। ओके, तो यहाँ पर अगर देखें, अगर देखी जाए कि कौन कौन से शेयर हमें खरीदने चाहिए, तो एक क्विक व्यू मैं आपको दूंगा। तो यहाँ पर देखिए नेस्ले इंडिया, इसकी तरफ आप जा सकते हैं, एस बी आई लाइफ यहाँ जा सकते हैं, मारुति की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि आ, इंडिया में दो में से ओके हर दूसरी मारुति गाड़ी में एक एक गाड़ी आपको मारुति की मिलेगी, तो इसे आप कम मत समझिएगा, ये बड़, बड़ी तेज भागेगा जिस दिन ये शेयर भागेगा। ओके, टाटा जरूर भाग रहा है, नो डाउट टाटा का फ्यूचर अच्छा है, बट यहाँ पर इसको कम मत आकिए, जिस दिन भागना शुरू किया ओके उस दिन आपकी पकड़ में नहीं आएगा। तो मारुति को ध्यान में रखिएगा। ब्रिटानिया इसकी तरफ जा सकते हैं, इसका आर एस आई भी बड़ा फेवरेबल है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो का भी फेवरेबल है। हिंदुस्तान यूनिलीवर की तरफ जा सकते हो, टाइटन की तरफ जा सकते हो, मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बताया भी है और मेरी सब वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई है। इसके अलावा Infosys, S C L Tech, Divi's Lab, जब ये अभी रिजल्ट जब आएंगे ना इनके मार्च के लास्ट में या फेब के अप्रैल के स्टार्टिंग में, तो आप देखना ये शेयर सबसे ज़्यादा I T के भागते हुए शुरुआत में ही नजर आएंगे, जैसे कि हमेशा होता आया है। तो Infosys, S C L, Divi's, S, S C L, okay, इसके अलावा डिविस लैब, इसकी तरफ ध्यान दे सकते हैं। बी पी सी एल की तरफ आप ध्यान दे, सॉरी बी पी सी एल इसलिए ध्यान दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर डिसइन्वेस्टमेंट का वो प्रपोजल चल रहा है, तो यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं, बट इसे अगर क्रॉस भी कर दे कोई परेशानी नहीं है। I T C slow चलता है, कोल इंडिया, हिंडाल्को यहाँ पर देखिए काफ़ी मतलब सेवेंटी फोर परसेंट के रिटर्न, इस तरीके के रिटर्न्स दिए विद इन अ वीक। तो अभी जिस तरीके से चल रहा है वो गवर्नमेंट कंपनीज का ही चल रहा है टाटा, तो इसलिए यहाँ पर यहाँ की तरफ ध्यान दे सकते हैं। बट इन्वेस्टमेंट जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में जो कंपनी बताई है उसकी तरफ as well as Eicher, Wipro, Reliance, T C S, Tata Motors, Tata S B I की तरफ भी ध्यान से दे सकते हैं, Tech Mahindra, Asian Paint, okay, as well as बात की जाए IndusInd Bank, S C H D F C Bank, but ये इंडसइंड बैंक पे थोड़ा सा डाउट हमेशा रखना, तो इसकी तो देख लेना। L N T, okay, Bharti Airtel, Shree Cement, H D F C Life, I C I C I Bank, Adani Ports, but Adani Ports भी खतरनाक है, थोड़ा ध्यान रखना। Bajaj Finance, H D F C, okay, as well as Kotak कोटक महिंद्रा बैंक, इसके अलावा Axis bank, okay, Bajaj Finserv, okay, as well as बात की जाए तो ये हीरो मोटो मोटोकॉर्प, ओके, यहाँ पर ये शेयर्स है, इनकी तरफ ध्यान दीजिएगा, ये शेयर भागते हुए नजर आएंगे। और अभी मार्च में कौन सा शेयर और ऐड होने वाला है तो टाटा कंज्यूमर, तो उसकी तरफ भी बाय ऑन डिप्स करके ध्यान दीजिएगा। वो जब इंडेक्स में आता हुआ नजर आएगा तो वो भी भागता हुआ नजर आएगा और इंडेक्स भी ऊपर की तरफ जाती हुई नजर आएगी। तो ये सारे शेयर है, इनकी तरफ नज़रें बना के रखिएगा। और आउटसाइड भी बहुत सारे पर्टिकुलर शेयर है जिनके बारे में मैंने वीडियो बनाई है, उनकी तरफ भी ध्यान दीजिएगा, आपको अच्छा खासा रिटर्न फ्यूचर में मिलता हुआ नजर आएगा। और इन्वेस्टर्स हो, देखो अभी जिन्होंने इन्वेस्ट किया है वो उनका पोर्टफोलियो रेड होगा, एक दो साल तक परेशानी रहती है, बट एक दो साल बाद आप देखेंगे ना तो ये रेट आपको कभी भी, अभी इसी रेट पे भी लोगे ना, दो साल बाद किस और चलेगा, फिर आपके बाद आपका पोर्टफोलियो रेड में दिखाई नहीं देगा, आपका portfolio always would be in green अगर आपके पोर्टफोलियो में अच्छे स्टॉक्स होंगे जो कि निफ्टी फिफ्टी के लार्ज कैप कंपनी के मिड कैप में भी है तो उनके भी बेस्ट स्टॉक्स होंगे, तो ऑलवेज ग्रीन में आपको नजर आते हुए दिखाई देंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज हमारे इस चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि आपको सारी की सारी अपडेट मिलती रहे और हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए। So thank you so much, God bless.